हेलो फ्रेंड्स, काफ़ी लोगों को ये पता नहीं होता है कि एक battery को चार्ज करने के लिए कितने solar panel की ज़रूरत पड़ेगी। बेसिकली अगर आप मार्केट में काम करना चाहते हैं और अगर आपको कोई पूछता है कि एक battery को चार्ज करने के लिए भाई कितने solar panel की ज़रूरत पड़ती है और आप उसके बारे में नहीं जानते हैं और आपको शर्मिंदा होती है, ठीक है, तो इसके बारे में हम आपको कंप्लीट नॉलेज देने वाले हैं। अगर आप इस वीडियो को पूरा फाइनल तक देख लेते हैं और आपके पास जितने भी ग्राहक आएंगे तो उसे आप बड़ी आसानी से समझा पाएंगे कि एक battery को चार्ज करने के लिए कितने solar panel की ज़रूरत पड़ती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो गाइस मैं आपको बताना चाहता हूं, सबसे पहले आपको solar panel की काउंटिंग निकालनी होगी। जैसे कि मान के चलिए आपके पास 100 वोट का solar panel है, यहाँ पे आपको 100 वोट लिखना होगा, ठीक है। 100 वोट का solar panel बेसिकली कितने एम्पियर क्रिएट करता है, कितने एम्पियर हमें प्रोवाइड करता है, सबसे पहले आपको यह बात देखनी होगी। तो यहाँ पर 100 वोट यानी कि 100 वोट को आप डिवाइड करेंगे, ठीक है, डिवाइड पे आप क्लिक करेंगे तो आपको अब वोल्टेज देखने हैं, आपके पैनल के अंदर कितने वोल्टेज जनरेट होते हैं। यानी कि 12 वोल्ट की battery को चार्ज करने के लिए आपको कौन सा solar panel लाना होगा, 18 वोल्टेज वाला, ठीक है। और बेसिकली सिंगल battery के लिए 18 वोल्टेज का ही आता है। उसके अंदर लिखा हुआ होता है ओपन सर्किट वोल्टेज, यानी कि हम कोई भी लोड नहीं देंगे पैनल के ऊपर, तब आपको जो वोल्टेज मिलेंगे वो 22 वोल्टेज देखने को मिलेंगे। अगर आप battery को जब चार्ज करेंगे तो उसके वोल्टेज कितने होंगे, उसके ऊपर साफ साफ लिखा हुआ होता है 18 वोल्टेज। तो हम 100 वोल्ट को डिवाइड करेंगे 18 वोल्टेज से, तो ठीक है, मैं यहाँ पे 18 लिखता हूँ। तो यहाँ पे आपका जो एम्पियर निकल के आता है 5.5 एम्पियर यहाँ पर निकल के आता है, साढ़े पाँच एम्पियर, यानी कि 100 वोल्ट के solar panel से साढ़े पाँच एम्पियर निकल के आ रहा है। अब यहाँ पर हम इसे बराबर करते हैं और साढ़े पाँच एम्पियर लिखते हैं, 5.5। अब ये साढ़े पाँच एम्पियर कब निकलेंगे solar panel से, जब आपकी कड़कती धूप होंगी, मतलब बहुत ज़्यादा तेज़ धूप होगी, उस कंडीशन में आपका जो solar panel है साढ़े पाँच एम्पियर क्रिएट करेगा। लेकिन हम मैक्स पाँच एम्पियर लेके चलते हैं, यानी कि हमारा 100 वाट का पैनल पाँच एम्पियर जनरेट करता है, ठीक है। अब यहाँ पर टाइम का भी डिपेंड करता है। अब आप कहेंगे कि 100 वाट का पैनल सारा दिन 100 वाट जनरेट करेगा, जी नहीं दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर टाइमिंग दिखाता हूँ। जब छः बजती है हमारा सनलाइट आता है, सनलाइट आने के बाद बेसिकली solar panel वर्किंग करना शुरू कर देता है। ऐसा नहीं है कि आपका solar panel 100 वाट का है तो वो 5 एम्पियर सुबह सूरज निकलते ही वो जनरेट करने लग जाएगा, ऐसा नहीं है। आपका जो solar panel है वो 10 बजे से आपका 100 परसेंट solar panel वर्क करना शुरू कर देता है। यानी कि 10 बजे से लेके कितने बजे तक, 3 बजे तक आपका जो solar panel है, जो 100 वोट का solar panel है, वो फुल इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। यानी कि हम जोड़ेंगे 5 एम्पियर को 5 घंटे से। जी हाँ दोस्तों, 10 बजे से लेके 3 बजे तक हम जोड़ेंगे तो यहाँ पर निकल के आता है 5 घंटे के हिसाब से 25 एम्पियर। तो आप अगर solar panel अगर 5 एम्पियर जनरेट कर रहा है 10 बजे से, तो 10 बजे से लेके 3 बजे तक, तो हमारी जो battery है वो 25 एम्पियर की रिचार्जिंग हो जाएगी। यानी कि 25 एम्पियर की battery आप 100 वाट के solar panel से रिचार्ज करोगे तो 25 एम्पियर आपका 5 घंटे में हो जाएगा। लेकिन हम यहाँ पर मान के चलेंगे 30 एम्पियर, यानी कि 100 वाट के पैनल से आप 30 एम्पियर की battery को बआसानी चार्ज कर सकते हैं। किस तरीके से? जैसे कि 6 बजे से लेके 10 बजे तक जो सोलर एनर्जी हमारी जो एनर्जी होगी वो थोड़ी-थोड़ी करके battery को चार्ज करेगी, और 3 बजे से लेके 6 बजे तक जो डाउन एनर्जी होगी वो थोड़ी-थोड़ी करके चार्ज होगी। तो इस तरह से हम मिला करके देखें तो 30 एम्पियर की battery 100 वाट के पैनल से बड़ी आसानी से चार्ज हो जाएगी। ठीक है, आपको यह कैलकुलेशन तो समझ में आ गई होगी कि 100 वाट का पैनल 30 एम्पियर की battery को बड़ी आसानी से चार्ज कर देगा। अब यहाँ पर 30 एम्पियर की battery को हमने 100 वाट से चार्ज किया तो 200 वाट से हम चार्ज करेंगे तो यहाँ पर 60 एम्पियर की battery को चार्ज कर सकते हैं। लेकिन 300 वाट से हम चार्ज करेंगे तो 90 एम्पियर की battery को आप चार्ज कर सकेंगे। और अगर 400 वाट के पैनल आप लगाते हैं तो आप 120 एम्पियर की battery को चार्ज करेंगे, और अगर आप 500 वाट लगाएंगे तब जाके आपकी 150 एम्पियर की फुल battery चार्ज हो जाएगी। अब आप कहेंगे कि कंपनियां तो कहती है 300 वाट का पैनल लगाइए और आपकी battery चार्ज हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, चार्ज हो जाएगी, लेकिन 100% नहीं होगी। अगर आप अपनी battery को 100% डिस्चार्ज करते हैं और फिर आप अपनी battery को 100% चार्ज करना चाहते हैं सिर्फ solar panel से, तो आपको 500 वाट पैनल की रिक्वायरमेंट होगी। लेकिन यहाँ पर अगर आप 400 वाट भी लगाते हैं, 400 वाट पैनल भी लगाते हैं, तब भी आपकी battery फुल हो जाएगी, क्योंकि हम अपनी battery को 100% डिस्चार्ज नहीं करते हैं। तो यहाँ पर तकरीबन तकरीबन मान के चलिए 400 वाट solar panel से आप 150 एम्पियर की battery को बड़ी आसानी से चार्ज कर सकते हैं। तो आपको उम्मीद है ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी कि 400 वाट solar panel से हम एक battery को चार्ज कर पाएंगे। तो अब आप इस चीज़ को प्लस करते जाइए, यानी कि दो बैटरियों को चार्ज करने के लिए हमें 800 वाट पैनल की रिक्वायरमेंट होगी। अगर आप 400 वाट का solar panel एक battery पे लगाते हैं तो उसका खर्चा बेसिकली क्या आने वाला है, मान के चलिए 100 वाट का पैनल आपको साढ़े तीन हज़ार रुपये के आसपास आजकल मार्केट में मिल जाते हैं, ठीक है, तीन हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। तो इसे मल्टीप्लाई करेंगे हम चार पैनल से, तो आप चौदह हज़ार रुपये के अंदर आपको वह चार पैनल मिल जाएंगे, ठीक है। अब इसके साथ में आपको कितने एम्पियर का चार्ज कंट्रोलर लेना होगा, क्योंकि 400 वाट के पैनल में हमें कितने एम्पियर प्रोवाइड होते हैं पहले आपको यह काउंट करना होगा। तो एक पैनल हमें पाँच एम्पियर देखने को मिलता है एक पैनल से, तो चार पैनल से हमें 20 एम्पियर देखने को मिलते हैं, लेकिन 20 एम्पियर से ज़्यादा ही देखने को मिलेंगे क्योंकि जो solar panel है वो तकरीबन 5.5 एम्पियर क्रिएट करता है फुल रोशनी के अंदर। हमने नॉर्मली 5 एम्पियर को जोड़ा था, ठीक है। तो यहाँ पे 25 एम्पियर 23 एम्पियर आपको देखने को मिल जाएंगे 400 वाट solar panel में। तो आपको तकरीबन 30 एम्पियर का सोलर चार्ज कंट्रोलर लगाना होगा। तकरीबन यहाँ पे चौदह हज़ार रुपये का solar panel आया है और यहाँ पे हम प्लस करेंगे चार्ज कंट्रोलर, तो 30 एम्पियर का नॉर्मल चार्ज कंट्रोलर आपको तकरीबन मिल जाएगा। पंद्रह सौ रुपये से लेके दो हज़ार रुपये के आसपास आपको नॉर्मल चार्ज कंट्रोलर मिल जाएगा, यानी कि सोलह हज़ार रुपये का खर्चा आपको पैनल का और चार्ज कंट्रोलर का देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पे हम बारह हज़ार रुपये की battery को ऐड करेंगे, तो आपकी जो टोटल कॉस्ट आएगी अट्ठाईस हज़ार रुपये। अगर आप डीसी सिस्टम लगाना चाहते हैं तो अट्ठाईस हज़ार रुपये में काम हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे अगर आप inverter को प्लस करेंगे, साढ़े तीन हज़ार रुपये का inverter को ऐड करेंगे तो आपको इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्लस स्ट्रक्चर वगैरह कुछ भी लगाएंगे आप तो तकरीबन पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास आपको खर्चा आने वाला है। आप 400 वाट का solar panel, inverter और battery अगर आप सेटअप करते हैं और बिल्कुल फ्री एनर्जी आप चाहते हैं, मान लीजिए नॉर्मल लोड आपको चलाना है और बिल्कुल फ्री एनर्जी आप चाहते हैं, तो तकरीबन आपको पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास आसपास खर्चा करना पड़ेगा। और ये खर्चा कम भी हो सकता है, आप अलग-अलग कंपनी के ऊपर डिपेंड है, ठीक है। जो आप कंपनी आप चॉइस करेंगे सस्ती वाली, तो आपको ये खर्चा तीस हज़ार रुपये में भी देखने को मिल जाएगा। यानी एक रूम के लिए अगर आप ये सेटअप लगाते हैं तो लगभग आपको फ्री एनर्जी देखने को मिल जाएगी। दिन को आप चार्ज करिए और रात भर आप उसे यूज़ ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि किस तरीके से आपको काउंटिंग करनी है solar panel की, ठीक है। अब आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अब इसी चीज़ को आप प्लस करते जाइए, यानी कि 400 वाट से आप एक battery चार्ज कर सकते हैं तो 800 वाट से आप दो battery, ठीक है, इस तरीके से आपको प्लस करते जाना है और आपका कैलकुलेशन बिल्कुल एग्जिट देखने को मिल जाएगा। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो हमसे जुड़े रहें ताकि हम आप लोगों के लिए आगे इसी तरह से वीडियोस अपलोड करते रहें। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय।